नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनिल, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Guruji study adda पर। यदि दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। आज हम आपको बीएड बीटीसी सेमेस्टर में पाठ योजना के बारे में बताएंगे। सबसे पहले हम ऊपर लिखेंगे पाठ योजना संख्या, जैसे कि हमारे यहाँ पाठ योजना संख्या 1 है। उसके बाद लिखेंगे विद्यालय का नाम, जिस विद्यालय में हमको जाकर पढ़ाना रहेगा। जैसे हमें मोहम्मद हसन इंटर कॉलेज जौनपुर में पढ़ाना है। उसके नीचे लिखेंगे दिनांक, दिनांक के नीचे जो दिन रहेगा वो लिखेंगे। उसके नीचे लिखेंगे कक्षा, जैसे कक्षा हमको 7 में पढ़ाना है। उसके नीचे लिखेंगे वर्ग, वर्ग अ है कालांश। कालांश का मतलब होता है कौन सा पीरियड आप पढ़ाएंगे, तो हम 6वां पीरियड पढ़ाएंगे। उसके नीचे कालांश लिखेंगे। अवधि, अवधि जो होता है पाठ योजना का वह 40 मिनट, कक्षा में आपको 40 मिनट जाके पढ़ाना पड़ेगा। विषय हमारा है सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत उप विषय है भूगोल। उसके नीचे हम लिखेंगे प्रकरण। प्रकरण का मतलब होता है जो पाठ का नाम, जो पाठ हमको पढ़ाना रहेगा उसे हम प्रकरण कहते हैं। जैसे हमें वायुमंडल आज पढ़ाना है। सबसे पहले हम लिखेंगे सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में छात्रों में भूगोल विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना। दूसरा, छात्रों को भौगोलिक क्षेत्रों के विषय में जानकारी प्रदान करना। तीसरा, भूगोल शिक्षण द्वारा छात्रों की कल्पना शक्ति, स्मरण शक्ति तथा निर्णय शक्ति का विकास करना। चौथा, छात्रों को वातावरणीय परिस्थितियों को समझने हेतु विकसित करना। पांचवा, छात्रों को वर्तमान समय में होने वाली भौगोलिक समस्याओं के समाधान हेतु तैयार करना। अगला है छात्रों को भौगोलिक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से परिचित कराना। सातवां है छात्रों को पर्यावरण वातावरणीय समस्याओं से अवगत कराना। आठवां है छात्रों में व्यवहारिक महत्व को समझने का विकास करना। नौवां है कुशल नेतृत्व क्षमता वाले उदाहरण सम्मुख रखकर छात्रों को आगे के लिए प्रोत्साहित करना। दसवां है छात्रों को सामाजिक नागरिक जीवन के उत्तरदायित्व से अवगत कराना। सामान्य उद्देश्य कम से कम आपको 8 से 10 तक लिखना होता है। सामान्य उद्देश्य के बाद आ जाता है विशिष्ट उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य आपको पूरे भूगोल, यदि आप भूगोल का सामान्य उद्देश्य बना रहे हैं तो पूरे भूगोल में यही आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद विशिष्ट उद्देश्य प्रत्येक लेसन का अलग अलग हो जाता है। जैसे हम वायुमंडल है, वायुमंडल का विशिष्ट उद्देश्य लिखेंगे। विशिष्ट उद्देश्य में हम पहले ज्ञानात्मक उद्देश्य लिखेंगे। ज्ञानात्मक उद्देश्य में क्या है, देखिए कम से कम एक ज्ञानात्मक उद्देश्य में 3 पॉइंट, बोधात्मक उद्देश्य में 3 पॉइंट और क्रियात्मक उद्देश्य में कम से कम 3 पॉइंट जरूर लिखना है। तो ज्ञानात्मक उद्देश्य में पहले हो जाएगा छात्र वायुमंडल के बारे में जान सकेंगे।
दूसरा है छात्र वायुमंडल की स्थिति को जान सकेंगे। तीसरा है छात्र वायुमंडल के संगठन के बारे में जान सकेंगे। ये था ज्ञानात्मक उद्देश्य। उसके बाद आ जाता है बोधात्मक उद्देश्य। छात्र वायुमंडल के बारे में जानकारी प्राप्त करके इस संबंध में व्याख्या कर सकेंगे। छात्र वायुमंडल के संघटकों को वर्गीकृत कर सकेंगे। ये था बोधात्मक प्रश्न। एक और है, छात्र वायुमंडल की परिभाषा बता सकेंगे। उसके बाद क्रियात्मक उद्देश्य। क्रियात्मक उद्देश्य में छात्र वायुमंडल में व्याप्त विभिन्न गैसों के अनुपात को चार्ट पर दर्शा सकेंगे। दूसरा है छात्र वायुमंडल की विशेषता को बता सकेंगे। तीसरा है छात्र धरातल पर पाए जाने वाले जल का जलवाष्प में परिवर्तन के कारण बता सकेंगे। अब उसके बाद आ जाती है सहायक सामग्री लिखेंगे हम। सहायक सामग्री में जैसे चार्ट पर वायुमंडल की विभिन्न परतों का बना हुआ चित्र दिखाएंगे। दोस्तों हमेशा याद रखिए कि आपकी जो ब्लैक बोर्ड होता है, जो चाक होता है, जो डस्टर होता है, यह सब सहायक सामग्री के अंतर्गत बिल्कुल नहीं आता है। ऐसा हम कभी नहीं लिखेंगे। सहायक सामग्री के अंतर्गत वही आता है जो आप घर से बनाकर चित्र ले जाएंगे, जो आप घर से मॉडल बना के ले जाएंगे, जैसे थर्माकोल का कोई मॉडल बना के ले जाएंगे, या आपसे कोई मनी प्लांट के बारे में पढ़ा रहे हैं तो आपसे कोई जो पौधा ले जाएंगे, यह सब सहायक सामग्री के अंतर्गत आता है। चार्ट, रोलर बोर्ड, डस्टर, ये सब सहायक सामग्री के अंतर्गत नहीं आता है। इसके बाद आ जाएगा पूर्व ज्ञान। छात्र वायुमंडल के विषय के बारे में सामान्य जानकारी पहले से ही रखते हैं। इसके बाद आ जाएगा महत्वपूर्ण प्रस्तावना के प्रश्न। प्रस्तावना के प्रश्न कैसे निकालते हैं दोस्तों? कम से कम प्रस्तावना प्रश्न में 3 प्रश्न जरूर होने चाहिए। प्रस्तावना का प्रश्न हेडिंग डालेंगे, उसके नीचे पहले लिखेंगे क्रम संख्या, फिर आगे लिखेंगे छात्रा अध्यापक कथन। यदि छात्रा अध्यापिका हो तो यहाँ पर छात्रा अध्यापिका कथन लिखेंगे, उसके बाद छात्रा अनुक्रिया लिखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा छात्रों से होगा। जो क्वेश्चन होगा वह कक्षा के सभी छात्रों से होगा, लेकिन उत्तर किसी एक से प्राप्त किया जाएगा। तो पहला क्वेश्चन है, सौर परिवार के किस ग्रह पर जीवन है? यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है। सौर परिवार के किस ग्रह पर जीवन है? तो छात्र उत्तर देंगे पृथ्वी पर। फिर अगला दूसरा क्वेश्चन पूछेंगे, यहीं से आप क्वेश्चन बनाएंगे, पृथ्वी पर ही जीवन क्यों संभव है? तो पृथ्वी पर जीवन उत्तर छात्र बताएंगे जल, प्रकाश और प्रकाश की उपस्थिति के कारण पृथ्वी पर जीवन संभव है। फिर आगे लिखेंगे, हमारे जीवन के लिए वायु हमें कहाँ से प्राप्त होती है? तो छात्र बताएंगे वायुमंडल से। यह हमारा प्रस्तावना का प्रश्न निकल जाएगा। उसके आगे तब हम लिखेंगे उद्देश्य कथन। हम बोलते हुए लिखेंगे, छात्रों आज हम लोग वायुमंडल के बारे में अध्ययन करेंगे। फिर उसके नीचे आ जाएगा प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में हम यहाँ पर लिखेंगे शिक्षण बिंदु, आगे लिखेंगे छात्रा अध्यापिका कथन, यदि लड़की हो तो, यदि बालक हो तो छात्रा अध्यापक कथन कहेंगे लिखेंगे।
आगे लिखेंगे छात्र अनुक्रिया, जो छात्र बताएंगे, जो हम लोग क्वेश्चन पूछेंगे। आगे लिखेंगे श्यामपट्ट कार्य। तो सबसे पहले शिक्षण बिंदु में हो जाएगा वायुमंडल। वायुमंडल में पहले हम विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे एक दो, जैसे हम सांस लेते समय कौन सी गैस ग्रहण करते हैं? छात्र बताएंगे ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं। दूसरा क्वेश्चन होगा वायुमंडल में ऑक्सीजन गैस हमें कहाँ से मिलती है? छात्र बताएंगे वनस्पतियों से या पेड़ पौधों से। फिर उसके बाद तीसरा क्वेश्चन हमारा होगा वायुमंडल से आप क्या समझते हैं? छात्र निरुत्तर हो जाएंगे, छात्र कुछ नहीं बताएंगे। उसके बाद हम स्पष्टीकरण देंगे। स्पष्टीकरण में हम क्या लिखेंगे? हमारे पृथ्वी के चारों ओर विभिन्न गैसों का मिश्रण का एक आवरण होता है जिसे हम वायुमंडल कहते हैं, जो कई सौ किलोमीटर तक फैला हुआ होता है। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। पृथ्वी अपनी आकर्षण शक्ति के कारण प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर खींचती है और वायु गैसों के छोटे छोटे अणुओं से मिलकर बनी है। अतः पृथ्वी के आकर्षण शक्ति के कारण इन गैसीय कणों को आकर्षित कर वायुमंडल को पृथ्वी के साथ टिकाए रहती है। फिर अगला हेडिंग हो जाएगा वायुमंडल का संगठन। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। वायुमंडल में 78% नाइट्रोजन पाया जाता है। आगे वायुमंडल में 21% ऑक्सीजन पाया जाता है एवं शेष 1% argon, carbon dioxide, hydrogen, helium, ozone आदि सम्मिलित होता है। गैसों के अलावा जल वाष्प, धूल के कण भी उपस्थित होते हैं। फिर इतना पढ़ाने के बाद हम छात्रों से बोधात्मक प्रश्न करेंगे। बोधात्मक प्रश्न में वायुमंडल किसे कहते हैं? छात्र बताएंगे गैसीय आवरण को वायुमंडल कहते हैं। फिर दूसरा क्वेश्चन हो जाएगा वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है? तो छात्र बताएंगे वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा 21% है। फिर हम क्वेश्चन करेंगे नाइट्रोजन की मात्रा वायुमंडल में कितनी है? तो छात्र बताएंगे 78%। फिर हम क्वेश्चन करेंगे आर्गन व अन्य गैस कितने प्रतिशत वायुमंडल में पाई जाती है? तो छात्र बताएंगे 1% पाई जाती है। फिर अगला हमारा शिक्षण बिंदु हो जाएगा वायुमंडल की संरचना। वायुमंडल की संरचना का हम स्पष्टीकरण देंगे। इधर ध्यानपूर्वक छात्र वायुमंडल के वर्गीकरण को नोट करेंगे और यहाँ सामपट्टकार में हो जाएगा वायुमंडल की संरचना क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और वायुमंडल। तो स्पष्टीकरण में देखिए वायुमंडल की संरचना को 5 भागों में बांटा गया है। सबसे पहले क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल के बाद समताप मंडल, समताप मंडल के बाद मध्य मंडल, मध्य मंडल के बाद आयन मंडल, आयन मंडल के बाद वायुमंडल। तो सबसे पहले हम क्षोभ मंडल के बारे में पढ़ेंगे। क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे निचली परत होती है। यहाँ पर छात्र अनुक्रिया में छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और श्यामपट्टकार में लिखेंगे मौसम संबंधी समस्त घटनाएं क्षोभ मंडल में होती हैं।
पृथ्वी से 10 किलोमीटर ऊर्ध्वाधर ऊंचाई तक क्षोभ मंडल पाया जाता है। यह सबसे घना मंडल है। मौसम संबंधी समस्त घटनाएं इसी मंडल में होती हैं। आगे लिखेंगे श्यामपट्टकार में कोहरा, ओला, बादल, बिजली, आंधी, तूफान, ये सभी जो होता है ये क्षोभ मंडल में घटित होता है। आगे लिखेंगे समताप मंडल। क्षोभ मंडल के ऊपर 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक समताप मंडल का विस्तार पाया जाता है। इस मंडल में वायुयान को उड़ाने, वायुयान यानी हवाई जहाज को उड़ाई जाती है। इस मंडल में ओजोन परत पाई जाती है समताप मंडल में। यहाँ पर छात्र अनुक्रिया में छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। और श्यामपट्टकार में जो ऊंचाई है समताप मंडल का 10 किलोमीटर से 50 किलोमीटर तक, और वायुयान की उड़ान वायु समताप मंडल में भरी जाती है और ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है, श्यामपट्टकार में हम लिखेंगे। आगे आ जाएगा मध्यमंडल। मध्यमंडल की ऊंचाई 50 से 80 किलोमीटर तक है। इस मंडल में उल्का पिंड पृथ्वी पर गिरने से बचाती है। जो गैसीय पिंड होता है, जो उल्का पिंड होते हैं, वह मध्यमंडल में आज आकर नष्ट हो जाते हैं। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और ऊंचाई को नोट करेंगे 50 से 80 किलोमीटर तक। फिर उसके बाद आ जाता है आयन मंडल। रेडियो एक्टिव किरणें आयन मंडल में चलती हैं। 80 से 600 किलोमीटर तक आयन मंडल फैला होता है। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे छात्र अनुक्रिया में और ऊंचाई को नोट करेंगे 80 से 640 किलोमीटर तक। इसके बाद आ जाएगा वायुमंडल। वायुमंडल में आयन मंडल की ऊंचाई 640 से अनंत तक की ऊंचाई होती है। सैटेलाइट उपग्रह इसी मंडल में स्थापित होते हैं वायुमंडल में। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, जो ऊंचाई है 640 से अनंत तक वायुमंडल की ऊंचाई है। फिर हम बोधात्मक प्रश्न करेंगे, वायुमंडल की संरचना को कितने भागों में बांटा गया है? छात्र बताएंगे पांच भागों में बांटा गया है। दूसरा प्रश्न करेंगे, क्षोभ मंडल की ऊंचाई कितनी है? तो क्षोभ मंडल की ऊंचाई है 0 से 10 किलोमीटर तक औसत ऊंचाई है। फिर उसके बाद हम पुनरावृत्ति के प्रश्न करेंगे या मूल्यांकन के प्रश्न करेंगे। इस पुनरावृत्ति के प्रश्न को हम मूल्यांकन का प्रश्न भी कहते हैं। तो पहला प्रश्न हो जाएगा, वायुमंडल में उपस्थित गैसों की मात्रा कितनी होती है? छात्र बताएंगे। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, क्षोभ मंडल में कैसी घटनाएं होती हैं? अगला क्वेश्चन, वायुमंडल किस मंडल में उड़ाए जाते हैं? अगला क्वेश्चन, उपग्रह किस मंडल में स्थापित होते हैं? अगला क्वेश्चन, वायुमंडल को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? यह सभी क्वेश्चन हम छात्रों से पूछकर आंसर को प्राप्त कर लेंगे। उसके बाद हम गृह कार्य होमवर्क छात्रों को देंगे। आप लोग वायुमंडल की परतों को चार्ट पर दर्शाकर कल लाएंगे। फिर उसके नीचे आ जाएगा हस्ताक्षर पर्यवेक्षक, जो आपका पर्यवेक्षक जो टीचर पीछे से आपको ऑब्जर्व कर रहा होगा वहां पर इसका हस्ताक्षर हो जाएगा। हस्ताक्षर छात्रा अध्यापक या छात्रा अध्यापिका, जो यहाँ पर जो पढ़ा रहा होगा, जो छात्रा अध्यापिका, वो उसका हस्ताक्षर यहाँ पर हो जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बीएड बीटीसी TET संबंधी समस्त सूचनाएं आपको हमारे चैनल पर दी जाएंगी। नमस्कार दोस्तों।